आपम देखाएं आप बैफ वेरि वेरि गुद्मार्निंग टू अल a few है लिदिवाज ग्लास्टिक्स में मैं आप लोगों को विड़वेरि गुद्मार्णिग अक्षिलेश कुमार शांतुनू VKya वैपो कुमार जिस आईडी से भेज रहे हैं वेरी वेरी गुद मॉर्निंग ठू आल तो आज क्लासिक्स में मैं आप लोगों को डिविजन कर वाऊंगा चैप्टर थर्टीन और फॉर्टीन का ठीक है? चैप्टर थर्टीन में मैंने आप लोगों को कल अगे वेरी गुड मॉर्निंग संजय कुमार जिस इडी से भेज रहे हैं एक वेरी गुड मॉर्निंग ओडियो वुडियो क्लियर है जो लोग इस वीडियो को देखने हैंगा बताएए और युडियो क्लियर जा रह यह सब लोगों को जीविजन ओफ चैप्टर 13 and 14 13 जो कि है आपका gender और 14 है आपका case of the noun ठीक है ओके प्रकास कुमार चलिए ओके पताईए आडियो वीडियो सब लोगो क्लियर जा रही है पुड़ा बोट दिख रहा है यह सर आडियो और में क्लियर ओके ओके थैंक यू चलिए तो chapter 13 पहले हम लोग देखते हैं जो कि हमारा कल जो मैंने आप लोगो को बस इसके definition के बारे में मैंने क्यों बताया था gender और इसके kind के बारे में कल मैंने जो topic gender good morning ओम परकास शुमन जिस आडि से भेज रहे हैं good morning तो gender में मैंने आप लोगो को कल केवल gender के types मैंने बताये थे mainly gender के जो होते हैं वो क्या ठाइपज होते है masculine gender जो male को denote करता है gender which denote male is called masculine gender feminine् Unit को denote करे फेमिन जेंडर female को denotes करे common gender जो क्या होगा male or female either male or female या to male होगा या female होगा दुनों में से को ही हो सकता है जिसे चाइल्ड हो गया, बेबी हो गया, टीचर हो गया, डॉक्टर हो गया, स्टूडेंट हो गया, यह सब क्या होते हैं, मेल और फीमेल, दोनों हो सकते हैं, तो यह हमारा हो गया, common gender, ठीक है, और neutral gender में lifeless object आता है, non-living things, जिसे pen, copy, book, computer, laptop, mobile, these are neutral gender, which are lifeless object, ठीक है, तो यह चार, point, चार, many definition, आप लोगों को कल बताया था, only, next हम लोग अब देखते हैं, formation of the family gender, कैसे masculine से family में हम लोग, convert करते हैं, हाँ, ओड, लकडी, लकडी भी कहा है, हमारा neutral gender है, ठीक है, तो आप हम लोग देखते हैं, formation of family gender, formation of feminine gender, कैसे हम लोग masculine से family में convert करें हैं, तो इसके कुछ simple से rule है, जो जात अरे student को पता भी होगा, देखिए, तो सबसे पहला rule है, by changing the word, बिल्कुल word ही बदल जाता है, by changing of word, ठीक है, word को बदल के ही हम लोग masculine से family में convert कर देते हैं, ठीक है, जैसे for example देखिए, changing of, तो यह बहुत सारा आप लोग को पता होगा, जैसे आप लोग को मैं यहाँ पे कुछ लिखता हूँगा, बताईएगा, जैसे first हो गया आपका, husband, husband का, feminine क्या होता है, आप लोग को पता ही है, husband का क्या होगा, wife, ठीक है, फिर हम लोग यहाँ पे लेते हैं, bachelor, bachelor, bachelor का family gender क्या होगा, बताईए, bachelor का, या तो आप bachelor का मेंड लिख सकते हो, या spinster, spinster, ठीक है, spinster, s-p-i-n-s-t-e-r, यहाँ पे लिख सकते हैं, बहुत शादा है, दो इसमें कुछ main men है, जो जात है, आप लोगों को, पता नहीं हो, जैसे bull का काउ, पता होगा, आपको dog का bitch, पता है, drone का देख लिए, बी, बी-र-ो-ए-ड्रोन, इसका होता है, बी, मक्खी, drone होता है, male मक्खी, बी होती है, female मक्खी, ठीक है, यह कुछ-कुछ important है, जो साइद आप लोगों को, याद करने की ज़रूरत है, ना, nephew का nice, भतीजा का भतीजी, N-E-P-H-E-W, nephew, इसका होता है, N-I-E-C-E, nice, it is he, वैसे ही, बहुत सारे, वैसे masculine gender है, जो कि, जिसको हम लोग family में convert करते हैं, उसका बिल्कुल word को ही बदल के, ठीक है, तो normal जो है, आपका brother का sister, boy का girl, father का mother, horse का mayor, gentleman का lady, man का woman, papa का mamma, uncle का aunt, यह सब तो आप लोगों को पता होगा, लेकिन उसमें से कुछ ऐसे हैं, ठीक है, कुछ ऐसे word है, जो की थोड़ा सा, वो अलग है, तो उनको आप लोगों को याद करने की ज़रूरत है, ठीक है, कुछ ऐसे word है, next point आते हैं हम लोग, second, by adding e-double-s, अब कुछ ऐसे word है, जिसमें हम लोग, क्या जोड़ते हैं, e-double-s, e-double-s जोड़के उसको क्या करते हैं हम लोग, family में convert कर देते हैं, ठीक है, तो इसमें क्या क्या होगा, example बताइए, कौन-कौन से ऐसे word है, कौन-कौन से ऐसे word है, जिसमें हम लोग, e-double-s जोड़के उसको प्रूडल में convert, sorry, family gender में convert करते हैं, तो for example में आप लोग देख लिए, जैसे हो गया, prince हो गया, author हो गया, prince, author, poet, priest, जिसको बुक्त हम लोग पुजारी, poet, priest, है ना, सही है, actor, बिल्कुल सही है, actor, और बताइए, lion, god, ठीक है, ये कुछ ऐसे हैं, जिसको हम लोग, e-double-s उसको जोड़के, plural में convert करते हैं, ठीक है, by e-double-s, ये क्या है, वेक्सेज, ये वेक्स क्या लिखे हो, खुसबू, ये साइटी समय रहो, ये वेक्स क्या होता है, वेक्स मतलब तम करना होता है, वेक्स जो है, वो क्या है, आठीक है, चलो, prince में, prince हो जाएगा, प्रिंसेज, राजकुमारी, ओथर का, ओथरेस हो गया, ठीक है, poet का, poetess, priest का, priestess, पुजारियन जिसको बोलते हैं, actor का, actress, अरिमेत्री, lion का, lioness, god का, goddess, ठीक है, इस तरह से यह कुछ ऐसे, masculine जिसको family में करनोर्ट करने के लिए, यह जोडते हैं, चली, clear है यहाँ पर, ghost का, witch, बिल्कुल, यह तो first वाल नहीं था, यहाँ पर मैं, यह जोड़ा रहा हूँ, authors, poetess, actress, lioness, goddess, बिल्कुल सही है, कुछ बूब, यह जोड़ा है, यह जोड़ानों लिखते हैं, third, कर दो की T が एंटूरदा मैं, यह जोड़ानोंा नहीं, क्ली,iosis, बिल्कुल, इन्हीं करते हैं, बीआग सेना का कि लाल नहीं, यह ज sleוא जाँ हैं, लाल को बाल बाल-टंगरे, शो मैंगरे, जो एंगरे, yep, कर भे रहाँ हैं, कर वेजसे कर दो कर दो कर दो कर दो ह। गोस्ट का विच विच मतलब भूत होता है विच मतलब डायन होता है तो मेल और फीमेल ठीक है इस तरीके से चलिए आगे देखते हैं थर्ड बाइड द्रॉपिंग दवर दॉपिंग दभावल एडिंग ए डबलेस ठीक है नेक्स्ट है इसा वाले एक और क्या हुआ है एक ही है कर देखिए बाइड ड्रॉपिंग दवर भावल बाइड ड्रॉपिंग दवर भावल को हटा देना है एंड एडिंग ए डबलेस और उसमें तब इडबलेस जोड़ना है एडिंग एडबलेस ठीक है बावल को हम लोगों को हटाना है और उसमें तब इडबलेस जोड़ना है ठीक है जैसे फॉर इग्जामपल देखिए क्या क्या है इसमें आगया actor अभी आप लोग इसमें देखे थे इसमें आप लोग उसी में दे दिये थे actor इसमें एक्टर जोगे इसमें O हटा देते हैं क्या लिखते हैं A-C-T-R अतब इसमें E-double-S जोडते हैं इसका एक्जामपल आप पहले वाले में ही दे दिये थे ठीक है है मैं इसमें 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 एक्टर होता है कि इसमें इसमें ऐदा देते हैं इसमें अंतलब इज हो गया है अग्वांटर हो गया यहां पे हो गया इंस्पेक्टर यह सब जितने विवाड है उसमें लास्ट में आड के पहले जो इन समय हाँ भॉवेल पहचानना हो जाए भॉवेल को आपको हटाना है एई आई यू यू जो हो भॉवेल को हटा के आथ तब उसमें एड़ेश जोड़न इंस्पेक्ट्रेस वह अधा देना है ठीक है तो यहां पे भॉवेल को हटा के अथा यू जोड़ना है ठीक है बहुत ही इसी है हुआ हुआ है कि दिक्ट है हम लोग नendraक में एक है यह किसी नुल को फालू नहीं करेगा ति कैसर की यहां आप लोग करना है यह किसी रूल पर नहीं है कि आप रूल फॉलो कर लोगे और वो आपको याद हो जाएगा, ठीक है, जैसे इसमें आता है इंपेरर, इंपेरर का होता है, इंप्रेस, E-N-P-R-E-S, इंप्रेस, इसमें हीरो का लिखेगा, तो क्या हो जाएगा, हीरोईन, इसमें आता है, जैसे हो एक विए मिस्टर का लिखिए, ब्राइड, ग्रूम का लिखिए, ठीक है, इसमें मिशलेजियस में हैं, तो यहां पर हो गया गवर्णर, यह घुस्ता है, इन सब को क्या करना होगा, याद ही रखना होगा, मिस्टर लिखे मिस्टर Double Bride Thrones होगा, ब्राइड मतलब दुलहन ब्राइड मतलब दुलहा उल्टा बोल दिया है ब्राइड मतलब दुलहा ठीक है है या बिल्कुल लिख लीजे लिखने के यह तो लिख वा रहा है फॉक्स का क्या हो जाता है वह लिखे गवर्णर का हो जाएगा गवर्णेस गवर्ण योगी यार्ट एंड़ी नवलेस फॉक्स का तो पता ही आप लोगो विक्षेन फॉक्स का फीमेल होता है विक्षेन मास्टर का हो जाता है मिस्ट्रेस या मिस्ट्रेस मास्टर का आप मिस्ट्रेस या मिस रैम का इवी बिल्कुल सही है वैसे ही वीडो वर वीडो वर का क्या है वीडो ठीक है तो इस तरीके से यह कुछ ऐसे फैमिनिंग जेंडर है जो किसी रूल को फॉलो नहीं करते हैं you have to learn them ठीक है आपको इन सब को याद रखना होगा clear है मिल्कुल सही है सब लोग का तो इस तरीके से यह कुछ ऐसे फैमिन जेंडर है जिसको आप लोगो को क्या करना होगा याद रखना होगा यह कुछ भी रूल पे नहीं है कि आप रूल फॉलो करोगे और याद रखना होगे और रूल से बन जाएगा ठीक है clear है अब यह कौन है अब वरुन भारत वाज इतना देर से क्लास जोईन कियो और भी बोल रहे हो गुड मॉर्णिंग वाइड यू सो लेट चलिए आगे हम लोग देखते हैं यहां तक क्लियर है को यह और एस्टा कपाया दो दो ना इस तो भींगा होगा है इसे पूस्ट नहीं है को बड़काय दवता दो पाल नहीं है हाएड नहीं है क्लास पुछ कॉछ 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 हुआ हुआ है हुआ है हुआ है चलिए हम लोग देखते हैं जो नोट में यहां दिया हुए है ठीक है पूखना है अब बता नहीं रहता है मैंने भोस्ट मतलब भूत और विच मतलब मतलब डायन सही है क्या नहीं बता आयूशी मैंने बताया तो आप घोस्ट और विच कहीं पूश रहे थे बता है तो मैंने वोस्ट मतलब भूत और वीच मतलब डायन तो मेल और फीमेल क्यों नहीं हो सकता है बिल्गुल हो सकता है कि नोट में कुछ लिख लीजिए दिख लीजिए things remarkable for strength कुछ जो चीज़े है वो किवल मेल और फीमेल के लिए रिजिए जैसे लिखेगा रिमार केवल और strength साहस का बोध हो वैसा चीज जैस नहीं जैसे साहसका बोध हो greatness मतलब महांता का बोध हो ठीक है and violence और हिंसा का violence हिंसा का बोध हो ठीक है it is see तो as a rule दिखेगा इसको rule के हिसाब से इसको हम लोग masculine बनते हैं as a rule considered masculine gender masculine gender मानते हैं क्या क्या violence का अगर हो strength का greatness strength का मतलब होता है साहस है strength का होता है साहस तो वैसा वोट जिससे strength का क्या हो बोध हो strength मतलब साहस का greatness मतलब होता है महानता का violence मतलब हिंसा का बोध हो तब उससे हम लोग क्या करेंगे उसको हम लोग masculine मानेंगे जैसे for example देखिए strength मतलब जैसे अगर इसमें आगे wind हवा तो बहुत तेज हवा बहती है तो उसमें क्या होता है strength होता है अगर हवा ये तेज बहेंगी तो उसमें क्या होगा है strength होगा बहुत ही जादा साहस होगा बहुत तेजी से बहता है तो इसको हम लोग क्या बानेंगे masculine gender wind जहां पर यूज होगा masculine तो वैसी होगिया winter ये भी हमारा masculine gender ही होगा winter thunder होगिया thunder मतली ठंका ठंकता है यह भी हमारा masculine gender में ही आएगा ठीक है सन इसमें greatness का फीलोड है शन फिर वैसे ही हो गया वार युद्ध इसी तो यह सब वर्ड जिससे हम लोग को क्या हो गया वार से क्या हो गया violence का sense आया वार मतलब क्या होता है युद्ध तो उससे violence का sense आया तो जिससे भी हम लोग को strength violence का sense आया जिस वर्ड से उस वर्ड को हम लोग masculine मानेंगे नोट नमबर तू में लिख लीजिए अब ऐसा वर्ड जिससे beauty थेंग्स समझ में आ रहा है यह सब क्या लिख हो इस ट्रेंथ विंड विंटर शन वार इस सब बिलकुल इससे पता चल रहा है ना विंड मतलब यह बहुत ज्याद है इसमें तागल होता है मतलब इसमें की स्ट्रेंथ होता है थंधर इसमें वह सब्सक्राइब तो इस तरह का सेंज जिससे भी आएगा उसको अब क्या करेंगे मैस्कुलिंग लब सिंस रिमार्टेवल पर इसके लिए ब्यूटी मतलब खुभ शूरती के लिए ठीक है है यहां बैटल भी कुक्सूरती के लिए ग्रेश लड़ता के लिए ठीक है एंड एंड जन्टिलनेस मतलब विनम्डता के लिए ठीक है इस सब का अगर सेंस आए ड्यूती ग्रेश जन्टिलनेस आए तो उसको हम लोगो पीमेल मानना है ि तो मों द्यक्सिडरट यह हो गया है इसका बोद हो रहे है और निच अिड़नाधी जैन्स का शुडर ऑद पर मून चांद शूंदर का अबहुत बहुत हो रहा है प्र नेच हों गया प्रकिर्थी ये भी सुन्दर्था का बहुत करा रहा है ना बहुत ही खुब्सूरत होता है नेचर सान्ती पी एसी पी ये जेंटिलनेस हो गया शान्ती ठीक है फिर स्प्रिंग सीजन सब्सक्राइब गए सब्सक्राइब इसमें भी सब आजाता है सीप एरोप्लेन यह सब आपका फैरना इंडर में अगे इन सबसे किसी का सेंस आता है ब्यूटी ग्रेश इंडर्ता ग्रेश मतलब कि उसमें सुन्दर्ता हो गया इसमें खुबसूरती हो गया जेंटिलेंस मतलब उसका भी नमरता हो गया तो इस सब का अगर सेंस जिस वोट से आए उसको हम लोगते हैं फैमिन जेंडर में रखते हैं ठीक है है क्लियर है बताइए कि इतना समझ में आ गया सब लोग को बताइए और नो पड़ाफट मैसेज कीजिए ता मैं आप लोग को नेश चेप्टर स्टार्ट करता हूं जो की है केस ओफ नाउन यहां पर क्लियर है सब लोग बताइए जो लोग भी इस वीडियो को देख रहे हैं हाँ अक लेश ठीक है फ्रीडम तो इसका जो भी एक्सरसाइज है आप लोग को द्यान देना है कि नाउन को हम लोग डिफरेंट डिफरेंट केस में कैसे उज़ करते हैं पोजेसिव केस में सब्जेक्टिव केस जिसको हम लोग नॉमिनेटिव केस बोलते हैं और अब्जेक्टिव केस अलग अलग कैसे यूज करेंगे उसके बारे में यह बहुत ही इंपॉर्टन चेप्टर है अब अब नेक्स हम लोग 14 चेप्टर जो की है केश ऑफ नाउन ठीक है केश का मतलब गता है कारक केश ऑफ नाउन ठीक है केश ऑफ नाउन करता क्या है रिखिएगा इसको केश ऑफ नाउन so the case of noun relation so करता है हाँ chapter 14 है case of noun case of noun और pronoun का भी case होता है तो और pronoun का भी लिख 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 case of noun और pronoun so its relation क्या दरसाता है so its relation to other word in a sentence किसी भी नाउन या प्रोनाउन का जो case होता है case का मतलब क्या हो गया कारक ठीक है यह कारक जो है वो sentence में दूसरे वर्ड से इसका relation दरसाता है relation की मतलब relation का मतलब क्या होगा कि करने वाला वहाँ पे कौन है ठीक है अगर sentence में कोई काम करने वाला मौजूद है तो वो किस case में होगा nominative case में ठीक है noun or pronounce words relation to other word nominative में होगा फिर अगर कोई noun या pronoun किसी दूसरे noun or pronoun पे क्या करें अपना अधिकार दिखा है तो उसको बोलते हैं हम लोग पोजेसिव केस और वह जो कर वह जो जिसका कोई भी काम हुआ action हुआ उसका effect पर पड़ेगा उसको जो दरसा है वह होगा हमारा objective केस ठीक है तो इस तरीके से तीन तरह की केस होते हैं तो इस लेजिएगा यहां पे there are three types of case ठीक है नाउन पर नाउन के तीन तरह के केस होते हैं सबसे पहला इसको हम लोग सब्जेक्ट के रूप में यूज होता है इसलिए इसका दूसरा नाम सब्जेक्टिव केस नीए ठीक है नॉमिनेटिव बोलिए या सब्जेक्टिव बोलिए ठीक है दोनों एक ही है second जो अधिकार दिखाने के लिए यूज हो उसको बोलते हम लोग पोजेसिव केश ठीक है पोजेशन दिखाने के लिए होता है पोजेशिव केश में आपका दो dat je प्रणावन और पोजेसिव एड्जेक्टिव बोलों पार्टें है फोजेसिव केस का और थरड मन क्या हो अब्जेक्ट के रूप में यूज हो तो उसक दा दिखाने के लिए यूज हो और objective case जो object के रूप में यूज हो ठीक है जैसे इसमें हम लोग sort में लिए देता है नॉमिनेटिव केस यूजड एज अ सब्जेक्ट यूजड एज अ सब्जेक्ट ऑप वर्ड ठीक है सब्जेक्ट के रूप में यूज हो फोजेसीव केस क्या होता है योजड टू सो ऑजेशनर्म पोजेशनर्प मतला होता है अधिकार दिखाने के लिए ठीक है और objective case क्या होगा used as an object ठीक है object की तरह use होता है object की तरह जो noun or pronoun आएगा वो objective case जो अधिकार दिखाने के लिए आएगा वो possessive case और जो subject के रूप में use होगा वो subjective case जिसको आपनों nominative case भी बोलते है clear है बताइए समझ में आ रहा है a noun that is the subject of a verb is said to be in nominative case वैसा noun जो किसी भी sentence के subject के रूप में use होगा तो उसको बोलेंगा subjective case फिर a noun that denote the possession और honor of anything किसी चीज का possession दिखाएगा अधिकार दिखाएगा या उस पर अपना मतलब यह मेरा है अधिकार दिखाने का sense आएगा तो वो हमारा हो जाएगा possessive case और objective case में क्या हो जाएगा a noun or pronoun that is in the object of verb और preposition preposition या verb के बाद object के रूप में जो noun or pronoun हैगा वो हमारा क्या कहलाएगा objective case clear है? चमण में हा रहा है सब लोग को तो यह तीनों case जो होता है वो noun का भी होता है और pronoun का भी होता है ठीक है? noun का भी case होता है और pronoun का भी होता है तो noun के case में हम लोग अलग-अलग कैसे use करेंगे मतलब subjective में रहेगा तो क्या use करेंगे positive में जाएगा तो वहाँ पे किस तरह का formation होगा और object में जाएगा तो किस तरीके से दोनों का अलग-अलग form होता है noun अगर हम लोग यूज़ करेंगे nominity, positive or objective में तो अलग तरीके से pronoun का यूज़ करेंगे तो ये तीनों case में उसका formation क्या होगा? change होते रहता है, ठीक है? तो पहले हम लोग noun में देखेंगे उसको कैसे यूज़ करेंगे अब फिर हम लोग pronoun का भी देखेंगे ये लिख लिए पहले हम लोग noun का देख लेते हैं फिर हेडिंग डालिएगा formation of possessive case कैसे हम लोग possessive case बनाएंगे ठीक है? formation of possessive case तो देखिए similar noun नज़र रहेगा similar noun रहेगा तो उसमें हम लोग apostrophe के बाद s भी डालते हैं ठीक है? similar noun रहेगा तो हम लोग क्या करेंगे? apostrophe के बाद s डालेंगे तो लिख लिख लिजेगा by adding ऐसे लिखे रहे है by adding by adding क्या करेंगे हम लोग? apostrophe s apostrophe apostrophe s मतलब पहले apostrophe देखिए अर्थाब s ठीक है? by adding apostrophe s to the to the similar noun ठीक है? to the similar similar noun prob अर्थाब ना? अर्थाब के एक है? एक बण्देंगे राम काधिकार लिखार रहे हैं, अर्थाइ पुस्तक पे deciarted हम लोग देंगे पिता जी की घड़ी तो यहां पर पादर और अपस्ट्रॉफी इस देखे तब लिखेंगे वाच पर यहां पर नाउन जो है वो सिमुलर नंबर में है जब हो तो उसको हम लोग अजिकार दिखाने के लिए क्या करेंगे उस नाउन के बाद में अपस्ट्रॉफी देंगे तब इसका यूज़ करेंगे ठीक है यह तो हो गया सिमुलर के लिए लेकिन प्लूरल नाउन के लिए भी हम लोग क्या करते हैं वैसा प्लूरल नाउन जिसका लास्ट लेटर इस पे खतम हो इस पे नहीं खतम होता है उसमें अब हम लोग आपस्ट्रॉफी ऐसी जोडते हैं ठीक है यह लिखेगा लोग लोग प्लूरल नाउन जो बहुत सारे इसे प्लूरल होते हैं लेकिन कुछ ऐसे प्लूरल नाउन होते जिसका लास्ट लेटर एस पे खतम नहीं होता है तो जो एस पे खतम नहीं होगा उसको भी हम लोग क्या करेंगре यह आपस्ट्रोफी एसी जो रेंगे लेकिन जिसके लास्ट लिखर स्पर खतम हो वहाँ पर केवल आपस्ट्रोफी जो रते हैं फ़ले देख लिखे जिए दोज प्रूरल नाउंड विच दो नौट इंड विट लेटर एस ठीक है वी एड अपस्ट्रोफी एस अपस्ट्रोफी एस टू देम जैसे वैसा प्रूरल नाउंड के लिखेंगे जो कि क्या होगा वो इस पर खतंग नहीं होता है जैसे मिन ठीक है आदमी तो यहां पर लिखेंगे मेन अपस्ट्रोफी एस मेन्स वियर आदमियों का पहना हुआ ठीक है यहां पर यह मेन के है प्रूरल है लेकिन इसका लास्ट लेटर एस पर खतंग नहीं होगा तो उसके साथ अपस्ट्रोफी एस भी जोड़ेंगे ठीक है जैसे बच्चों का खिलोना तो क्या लिखेंगे चिल्रेन अपस्ट्रोफी एस तर्म ट्वाइज ठीक है चिल्रेन अपस्ट्रोफी एस ट्वाइज बच्चों का खिलोना इस तरीके से यह वैसे कुछ प्रूरल नाउन है जो की एस सब नहीं होते है लास्ट लेटर एन है त तो जब उस पर हम लोग अपस्ट्रॉफी के बाद इस का भी यूज करेंगे ठीक है यहां तक क्लियर है सब लोग का बताइए यह सोड़नो चली तो और भी इसके हैं children नहीं नहीं वैसे नहीं लिखेंगे खुश्बू गलत है Children के साथ S नहीं जोडते है Children already plural है Children के पहले आप S जोड़िए Children in के पहले S के पहले जोड़िए तो गुझबू आप गलत लिखे है S के बाद आप apostrophe दिये है बिल्कुल गलत है Children अतब apostrophe फिर S Children already plural है इसमें हम लोग S से IS नहीं जोडते है अपस्ट्रोफी के बाद देश देंगे इतना रूल क्लियर है सब लोग को चलिए आज के लिए पस इतना ही रहने देते हैं बाकी जो रूल है ठीक है मैं कल फिर से रिपीर कर दूँगा टाइम उबर हो गया है कॉस्की इस पे बिलकुल सही है तो बाकी के रूल नाउन से रिलेटेड और प्रोनाउन से रिलेटेड और भी पोजेसिव कैस है वो मैं आप लोगों को कल और डिटेल में इसको बताऊंगा ठीक है मिलते हैं फिर नेक्स वीडियो में क्योंकि आस टाइम ओवर हो गया है तो सी यू टोमोरो and बुदब गवाल आफ जैक चेर okay, bye